Now students लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। क्वेश्चन नंबर फोर में आपको बोल रहा है the earth and the moon attracts to each other by the gravitational force. Does the earth attract the moon with a force that is greater than और स्मॉलर देन और smaller the same as the force और, और the same as the force with which the moon attracts the earth. देखो कह रहा है आपको क्वेश्चन में अर्थ और मून है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो चलिए बना लेते हैं। ये देखिए ये क्या है आपका अर्थ है, ठीक, और स्टूडेंट्स इसी तरीके से ये आपका मून है, ठीक है ना। ये देखिए मून का डायग्राम बना लेते हैं, मून थोड़ा छोटा होगा, ये मून है, ठीक है स्टूडेंट्स। अब देखिए क्या हो रहा है कि ये दोनों जो ऑब्जेक्ट्स हैं ये एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहे हैं। अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन कह रहा है the earth and the moon, uh, are attracted to each other by the gravitational force, ठीक है। ये अर्थ का सेंटर है और ये मून का सेंटर है, इसको हम ज्वाइन करेंगे, ठीक है, सेंटर टू सेंटर। दोनों के बीच का डिस्टेंस सपोज क्या है, कैपिटल आर है, ठीक है, या स्मॉल are भी आप बोल सकते हो। दोनों के बीच का डिस्टेंस क्या है, स्मॉल are है या कैपिटल आर, आप कुछ भी ले सकते हो। दोनों के सेंटर्स के बीच का डिस्टेंस है स्मॉल are, ठीक। अब मान लो अर्थ का मास है कैपिटल एम, ठीक, और मून का मास कितना है स्मॉल एम, या फिर आप एक काम कर सकते हो अर्थ के मास को एम वन मान लो और मून के मास को आप एम टू मान लो। ओके स्टूडेंट्स, यहाँ पे मास एम वन और यहाँ पे मास एम टू, ठीक है स्टूडेंट्स। अब हमसे ये पूछा है कि ये बताओ कि ये दोनों एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहे हैं, हमें भी पता है क्योंकि इसके पास मास है, इसके पास भी मास है। अगर दो बॉडीज के पास मास होते हैं तो दोनों एक दूसरे को एक स्पेशल फोर्स से अट्रैक्ट करती हैं जिसको हम gravitational force बोलते हैं। और सुनो, ये जो gravitational force होता है बच्चों, ये इक्वल एंड अपोजिट होता है। मतलब समझो, जितने फोर्स, जितने gravitational force से अर्थ मून को अट्रैक्ट कर रही होगी, अर्थ मून को ऐसे अट्रैक्ट कर रही है इस डायरेक्शन में, कितने फोर्स से, एफ gravitational force से। तो मून भी क्या कर रहा है, ये मून भी क्या कर रहा है, इस अर्थ को ऐसे अट्रैक्ट कर रहा है, कितने फोर्स से, एफ फोर्स से ही, पता है। तो ये दोनों फोर्स क्या होते हैं, इक्वल एंड अपोजिट फोर्स होते हैं, ठीक है, कोई किसी से बड़ा या छोटा नहीं होता है। और आपको क्वेश्चन में यही बोला है क्या, does the earth attract the moon with a force that is greater than और स्मॉलर और the same as the force with which the moon attract the earth. कह रहा है कि अर्थ जो है मून को क्या उस फोर्स से ग्रेटर फोर्स से या उस फोर्स के इक्वल या उस फोर्स से लेस फोर्स से अट्रैक्ट करेगी जितने फोर्स से मून अर्थ को अट्रैक्ट करता है। मतलब मून जितने फोर्स से अर्थ को अट्रैक्ट कर रहा है, क्या अर्थ भी उतने ही फोर्स से मून को अट्रैक्ट करेगी, या अर्थ ज्यादा, अर्थ का मास ज्यादा है तो वो आपको फील दे रहा है, कह रहा है क्या अर्थ ज्यादा फोर्स लगाएगी मून के ऊपर या उससे कम लगाएगी या इक्वल लगाएगी, तो जवाब है इक्वल लगाएगी, ठीक। क्यों? According to universal law of gravitation बच्चों, अगर आपको याद हो, सुनो, अगर मैं आपसे ये बोलूं कि force exerted by the moon on the earth, force exerted by the moon, by the moon on the earth, सबसे पहले हम ये निकाल लेते हैं कि मून जो है वो अर्थ को कितने फोर्स से अट्रैक्ट कर रहा है। तो force exerted by the moon on the earth, moon earth पे कितना force लगा रहा है। तो आपने क्या पढ़ा था यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन में? आपने पढ़ा था कि भाई देखो अगर दो बॉडीज के पास मास है तो किसी भी एक बॉडी को ले लो, मान लो इसको ले लिया, मून को ले लिया, मान लो हमने किसको ले लिया, मून को ले लिया, ठीक है ना, और ये हमने अर्थ को ले लिया, मान लो हमने मून को ले लिया, ठीक है ना। तो जो बॉडी है कोई भी, let us से मून, तो ये सामने वाले बॉडी पे कितना gravitational force लगा रही होगी, उस gravitational force का जो मैग्नीट्यूड होता था वो दो बातों पे डिपेंड करता था। क्या? It is directly proportional to the product of the masses of these two body, product of the masses. इसका मास कितना है m2, इसका मास कितना है m1, तो इनका प्रोडक्ट ले लो, यानी कि इनकी मल्टीप्लिकेशन ले लो, m1 into m2, ये पहली बात। और दूसरी बात उसने बोला था force is inversely proportional to the, according to universal law of gravitation, force is inversely proportional to the square of the distance between these two object. तो इन दोनों ऑब्जेक्ट के बीच का डिस्टेंस कितना है आर, तो F is inversely proportional to R square, यानी कि F is proportionate to one upon R square बोल दो, या F is inversely proportional to R square, ये हो गया। अगर हम इन दोनों को कंबाइन करें, ये रिलेशन 1 है और ये रिलेशन क्या है 2 है, अगर हम इन दोनों को कंबाइन करें, कंबाइन करना आता है फिजिक्स में, कैसे कंबाइन करते हैं, combining relation 1 and 2, combining relation 1 and 2 कैसे कंबाइन करते हैं फिजिक्स में, रिलेशन को लेफ्ट हैंड साइड में जो लिखा रहता है उसको ऐसे ही लिखते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स, और राइट हैंड साइड में जो लिखा रहता है उसको मल्टीप्लाई कर देते हैं, M one M two into one upon R square, ये क्या आ जाएगा M one M two upon में आर स्क्वायर, और ये प्रोपोर्शनेट का साइन हटाओगे तो यहाँ से आ जाएगा आपका ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है ना, universal gravitational constant capital G, so capital G M one M two upon R square. तो ये force है, ठीक है, जो किसने लगाया, मून ने, force exerted by moon on the earth, इसको क्या पढ़ेंगे, force exerted by the moon on the earth, ठीक है। अब सिमिलरली बच्चों, सिमिलरली अगर हम कैलकुलेशन करें किसकी, और हमने यहाँ लॉ कौन सा लगाया, according to universal law of gravitation, ये दो बातें होती हैं आपको याद होगा, force is directly proportional to product of the masses, force is inversely proportional to the square of the distance between these two objects, okay. अब देखिए सिमिलरली हम क्या कर सकते हैं, इसको हम कहीं साइड में लिख देते हैं, ठीक है बच्चों। सिमिलरली हम क्या कर सकते हैं, यहाँ कहीं, यहाँ तो दिखाई नहीं पड़ेगा, ठीक है, चलो सिमिलरली, सिमिलरली यहाँ पे सिमिलरली बच्चों force, अब मैं डायरेक्ट कर रहा हूं समझ लेना, force exerted by the earth on the moon, F E M, force exerted by the earth on the moon, मतलब अर्थ कितना force लगाएगी मून के ऊपर, ठीक है ना, ये अगर हम कैलकुलेट कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है स्टूडेंट्स, सो कितना आ जाएगा देखते हैं। ये जो force होगा इस बार, ये force भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा दोनों ऑब्जेक्ट के मासेस के प्रोडक्ट पे, तो दोनों ऑब्जेक्ट का मास का प्रोडक्ट क्या हो जाएगा एम वन एम टू, और उसके बाद ये force है इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा square of the distance between these two object. फिर से ना तो ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस बदलेगी, वही है आर है, और ना तो ऑब्जेक्ट का जो मासेस है उनके प्रोडक्ट बदलेंगे। ओके, सो रिलेशन 1 और 2 को जब आप कंबाइन करोगे तो आपको एज it is result मिलेगा जैसा आपको पहले मिला था, यानी कि F is equals to capital G M one M two upon में आर स्क्वायर, और यहाँ पे नीचे हम क्या लिखेंगे, नीचे हम लिखेंगे ई एम, ई एम मतलब force exerted by the earth on the moon. Okay students, so अब आप देख लो force exerted by the moon on the earth भी उतना ही आ रहा है and force exerted by the earth on the moon भी उतना ही आ रहा है, ठीक है ना। सो We can see, we can see, we can see, we can see here, here numerically हम देख सकते हैं, मैथमेटिकली हम देख सकते हैं कि F E M is equals to F M E, यानी कि force exerted by the earth on the moon is equals to force exerted by the moon on the earth, both are equal. Okay students, तो इस तरीके से हम भाई दोनों का न्यूमेरिकल वैल्यू सेम है ना, G M one M two upon R square, यहाँ पे देखो G M one M two upon R square, ठीक है ना, तो दोनों का न्यूमेरिकल वैल्यू सेम है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है अर्थ मून को उतने ही फोर्स से अट्रैक्ट करेगी जितने फोर्स से मून अर्थ को कर रहा है। इस कंफ्यूजन में मत पड़ जाना कि अर्थ का मास बड़ा है तो वो मून पे ज्यादा फोर्स लगाएगा, नहीं, इस बात में आप मत पड़ जाना, ठीक है। और एक बात और बताता हूं आपको, पता है ये न्यूटन थर्ड लॉ के अकॉर्डिंग हो रहा है, पता है आपको न्यूटन थर्ड लॉ क्या कहता था कि जब कोई बॉडी किसी दूसरी बॉडी पे फोर्स लगाती तो दूसरी वाली भी रिएक्शन देती है उसको उतना ही, तो वही तो हो रहा है। मून ने इसको अट्रैक्ट किया एफ फोर्स से, तो अर्थ भी इसको उतने ही फोर्स से अट्रैक्ट करेगी। तो देखो ये दोनों जो फोर्स हैं, ठीक है, ये क्या है, इक्वल एंड अपोजिट है। क्या पढ़ा था एक्शन रिएक्शन लॉ में कि इक्वल एंड अपोजिट फोर्सेस होंगे, टू डिफरेंट बॉडीज पे वर्क करेंगे, याद है? तो चेक कर लो, ये वाला फोर्स इस डायरेक्शन में इसका मैग्नीट्यूड कितना है, ये रहा force exerted by the moon on the earth G M one M two upon R square, ठीक। ये वाला फोर्स, ये वाला फोर्स कौन लगा रहा है, मून लगा रहा है अर्थ के ऊपर, इसका मैग्नीट्यूड कितना आया, फोर्स एक्सर्टेड बाय द, हाँ कहाँ गया, फोर्स एक्सर्टेड बाय ये वाला, पहले ये वाला फोर्स देखो, ये वाला, this is the force exerted by the moon on the earth, moon इसको ऐसे अट्रैक्ट कर रहा है इतने फोर्स से, G M one M two upon R square से। इसी तरीके से अर्थ मून को इतने ही फोर्स से अट्रैक्ट कर रही है, exerted by the earth on the moon, कितना आया था, G M one M two upon R square. तो देखा ये दोनों फोर्स क्या है, इक्वल एंड अपोजिट है। यस सर, इक्वल मैग्नीट्यूड है, जितना मैग्नीट्यूड इसका है उतना ही इसका है, मैंने आपको प्रूफ करके दिखा दिया, ठीक। उसके बाद दोनों क्या है, अपोजिट डायरेक्शन में, एक ऐसे है तो एक ऐसे, और दोनों अपोजिट बॉडीज पे लग रहे हैं, एक तो मून पे लग रहा है, दूसरा क्या लग रहा है, अर्थ पे। यानी कि आपको यह समझना चाहिए कि equal and opposite forces two different bodies पे लगते थे, यही पढ़ा था हमने। और सुन लो, दोनों के नेचर सेम होने चाहिए। I repeat, जो फोर्स इक्वल एंड अपोजिट है उनके नेचर सेम होने चाहिए। यहाँ पे दोनों का नेचर कैसा है, gravitational force है, ये भी gravitational force है, ये भी एक तरीके का gravitational force. Gravitational force mass की वजह से होता है, पढ़ा है आपने, ठीक। तो बस मास की वजह से फोर्सेस है। ओके, तो अब आंसर कैसे लिखेंगे एग्जाम में, ये सब अगर आपको एक्सप्लेन करना है तो आप फटाफट एक्सप्लेन कर सकते हो, दो मिनट लगते हैं। नहीं एक्सप्लेन करना चाहते हो तो आप सीधे लिख देना, बस मैं आपको समझा रहा था इसलिए मैंने आपको बताया। देखिए, according to universal law of gravitation, two objects attracts each other with equal force but in opposite direction, ठीक। ये देखिए, according to universal law of gravitation, ठीक है, टू ऑब्जेक्ट्स हैविंग मास, ठीक है, ऑब्वियसली टू ऑब्जेक्ट बोल दिया तो ऑब्जेक्ट के पास मास तो हो गई है ना। Two objects attracts each other with equal force but in opposite direction, दोनों ऑब्जेक्ट एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं इक्वल फोर्सेस से, जितना ये उस पर लगाएगा उतना ही उस पर लगाएगा, लेकिन ये फोर्स कैसे होते हैं अपोजिट डायरेक्शन में, एक ऐसे है तो दूसरा ऐसे, ठीक। The earth attracts the moon with an equal force which, which with the moon attracts the earth, ठीक है। तो यहाँ थ्योरी के फॉर्म में हमने लिख दिया है कि अर्थ मून को उतने ही फोर्स से अट्रैक्ट करेगी जितने फोर्स से मून किसको करता है, अर्थ को। ये तो थ्योरेटिकल लैंग्वेज है, लेकिन क्योंकि आप फिजिक्स पढ़ रहे हो तो थोड़ा सा मैथमेटिकली करता, करना भी बनता है। तो इस तरीके से आप बच्चों इसको अगर दिखा दोगे तो बहुत अच्छा रहेगा, ठीक है। नहीं दिखाना है तो बस आप थ्योरी लिख सकते हो। ओके, नोट कर लीजिए।